नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें विप्लव गायन, कक्षा सात की जो कविता है, बालकृष्ण शर्मा नवीन जी द्वारा रचित, उसके सारांश की बात करेंगे। तो बच्चों, ये जो कविता है, रूढ़ियों, प्रथाओं, कुरीतियों तथा जड़ता की बेड़ियों को तोड़कर विकास एवं गतिशीलता के पथ पर अग्रसर होने को प्रेरित करती है, इंस्पायर करती है। इस कविता में कवि जी नागरिकों का आह्वान कर रहे हैं, उन्हें बुला रहे हैं कि वे अब शांति और प्रेम के गीत गाना छोड़ दें तथा कुछ ऐसी तान सुनाएँ जिससे हलचल मच जाए, क्रांति की चिंगारियाँ फूट पड़े और महान परिवर्तन की शुरुआत हो सके। शांति और प्रेम का गीत का यहाँ मतलब है कि आप उन्हीं चीजों में जड़ हो गए हैं। समाज में कुछ नए की आवश्यकता है, जो रूढ़िवादी सोच बन गई हमारे समाज को उन्नति नहीं दे रहा। तो क्रांति का गीत जीवन रूपी वीणा में चिंगारियाँ पैदा कर देता है, फलस्वरूप भयंकर कष्ट की अनुभूति होती है, अनुभूति होती है, मतलब मिजराबे अंगुलियाँ ऐंठ जाती हैं। महानाश का मार्ग गीत अवरुद्ध हो जाता है, परंतु दिल में, हृदय में जिस व्यवस्था के विरुद्ध आक्रोश है, गुस्सा है, उसके कारण क्षण भर में, उसके कारण क्षण भर में ही सब कुछ स्वाहा हो जाएगा, जो भी जड़ हुआ पड़ा है। कुरीतियाँ तथा रूढ़ियाँ इस अग्नि में जलकर भस्म हो जाएँगी। जैसे ही यह रुके हुए आक्रोश फूट पड़ते हैं, ठीक है, तो समस्त अवरोध स्वतः समाप्त होने लगते हैं। क्रांति गीत की क्रोधित तान का स्वर कण कण में व्याप्त हो जाता है और रोम रोम से फिर वही ध्वनि प्रतिध्वनि होने लगती है, मतलब इको होने लगती है। अर्थात क्रांति का भीषण रूप दृष्टि गोचर होने लगता है। चारों ओर से परिवर्तन की मांग एक स्वर से सुनाई देने लगती है। तो जिस प्रकार शेषनाग जी अपनी मणि के लिए चिंतातुर रहते हैं, उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति नवजीवन के निर्माण की चिंता में लीन हो जाता है जब उसको यह गीत समझ आ जाता है। तो कवि जी विश्वास पूर्वक कहते हैं कि इस नवीन चेतना में ही नए जीवन का राज उन्हें दिखाई दे रहा है। तो नए जीवन का पोषक सूत्र उस महाविनाश में ही छिपा है, छिपा हुआ है, जो विचारों तथा नजरिए में आए एक परिवर्तन से शुरू हो सकता है। तो बच्चों, नए जीवन का पोषक सूत्र उस महाविनाश में ही छिपा हुआ है, जो विचारों तथा नजरिए में आए एक परिवर्तन से शुरू हो सकता है। कवि जी वैसी ही एक क्रांति लाना चाहते हैं जो विकास तथा गतिशीलता को अवरुद्ध करने वाली प्रवृत्ति को समाप्त करके नए सृजन का अवसर प्रदान करे, जिससे नए समाज का निर्माण हो सके। तो बच्चों, इस कविता का निचोड़ यही है कि कवि जी बदलाव चाहते हैं समाज में जो ठहर सा गया है, क्योंकि बहते पानी में ही सफाई होती है, पानी भी रुक जाए, जलधारा रुक जाए तो वहां मच्छर पनपते हैं, गंद फैलता है। ठीक है बच्चों, तो यह था सारांश। अगली वीडियो में प्रश्न उत्तर। धन्यवाद।